हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, जिन बच्चों ने Third Semester का फॉर्म फिल करते टाइम, मैं यहाँ पर बीए प्रोग्राम और BCOM प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ, तो जिन बच्चों ने इंग्लिश प्रोफिशिएंसी चूज़ करी थी और अब वो कंफ्यूज हैं कि यार अब जो अपडेट आई थी एज पर जो मैंने आपको बताई भी थी कि आपके पास जो सेकंड सेमेस्टर में इंग्लिश थी उसी का पार्ट टू आप पढ़ोगे, बट स्टिल दोस्तों ऑफिशियल जानकारी कहीं से भी नहीं मिल पा रही थी। मैंने किसी सोर्स से कांटेक्ट किया तो वो तो यही बोल रहे थे कि सेकंड सेमेस्टर वाली ही रहेगी, बट स्टिल बहुत से बच्चों ने कैंपस भी विजिट किया तो उनसे ये बोला गया जो आपने चूज़ करी है वही पढ़िए। बहुत से बच्चों ने अलग-अलग सोर्सेज से पता करने की कोशिश करी तो कुछ बच्चों को ये बोला गया कि सेकेंड सेमेस्टर वाली ही होगी और कुछ बच्चों को ये भी बोला गया कि नहीं, मार्क्स के अकॉर्डिंग ही होगी, जो आपने चूज़ करा है वही आप पढ़ोगे। इवन जो आपकी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं उसमें भी टीचर्स ये बोल रहे थे कि मार्क्स के अकॉर्डिंग जो आपने अभी चूज़ करी है, प्रोफिशिएंसी चूज़ करी है अगर, या fluency चूज़ करी है तो वही आप पढ़ोगे। बट यहाँ पर मैं आपका एक सोल्यूशन लेकर आया हूँ और वो सोल्यूशन यही है जो मैं पिछली वीडियोस में आपको बताते आया हूँ। दोस्तों, जो आपने सेकेंड सेम में इंग्लिश पढ़ी थी वही आपका Third सेम में रहेगा। मैंने यहाँ पर कुछ बच्चों का फॉर्म फिल करा था और उसमें प्रोफिशिएंसी, प्रोफिशिएंसी ही फॉर्म, प्रोफिशिएंसी सेलेक्ट करके ही फॉर्म फिल किया था। बट अब मैं उनका डैशबोर्ड चेक कर रहा हूँ तो वहाँ पर जो कोर्स का सेक्शन होता है, पहले मैं आपको प्रैक्टिकली लॉगिन करके दिखा देता हूँ। एस ओ एल की वेबसाइट पर चलते हैं हम, कंटिन्यू टू वेबसाइट पर आते हैं और यहाँ पे हम जो स्टूडेंट डैशबोर्ड वाला ऑप्शन है यहाँ पर जाकर लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे माय अकाउंट वाले सेक्शन में जाएँगे हम, ठीक है। माय अकाउंट वाले सेक्शन में जाने के बाद जो ये कोर्स का ऑप्शन है, ये वाला कोर्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे मैं क्लिक करूँ तो यार एक बात बता दूँ, फ़ी रिसिप्ट अभी किसी की डाउनलोड नहीं हो रही है। फ़ी रिसिप्ट जब आप डाउनलोड करोगे तो उसमें एरर आ रहा है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। फ़ी रिसिप्ट फिलहाल अभी किसी की भी डाउनलोड नहीं हो रही है। तो खैर मैं यहाँ पे कोर्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका यहाँ पर पेपर वन के आगे Literature टू ही शो हो रहा है, बट फॉर्म फिल करते वक्त हमने इनका प्रोफिशिएंसी ऐड करा था, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल सा फंडा यहाँ पर अब क्लियर हो चुका है कि आपको Literature की ही प्रैक्टिस करनी है, कोई और सब्जेक्ट यानी कि अगर आपने प्रोफिशिएंसी चूज़ कर लिया था तो उसकी प्रिपरेशन नहीं करी है, ठीक है। अब यहाँ पर यह बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गई है, आप लोगों को बिल्कुल भी अब कन्फ्यूज़न नहीं क्रिएट करनी है। Literature की प्रैक्टिस करिए, एज़ पर एस ओ एल रूल आपको Literature मिलेगी, ठीक है, प्रोफिशिएंसी आपको नहीं मिल रही है। तो यही आज की इस वीडियो में आपको बताना था। और इसी सेम स्टूडेंट का अगर मैं एग्ज़ाम पोर्टल जाकर देखूं, जो एग्जामिनेशन फॉर्म वाला लिंक होता है वहां पर जाकर जो यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट शो होता है उसमें देखिए अभी भी fluency दिखा रहा है, इसमें अभी भी fluency दिखा रहा है बिकॉज मैं चूज़ ही ये किया था फॉर्म फिल करते वक्त। बट आप कोर्स वाले सेक्शन में जाकर देखोगे तो वहाँ पर Literature ही आपका दिखाएगा, ठीक है। तो यही दोस्तों आज की इस वीडियो में मुझे आपको बताना था कि जो आपने सब्जेक्ट मार्क्स के अकॉर्डिंग अगर चूज़ कर लिया था तो नहीं, आपको वही मिलेगा जो सेकंड सेम में आपने पढ़ा है, उसी का पार्ट टू आपको पढ़ने को मिलेगा। तो मुझे ऐसा लगता है अब आपका डाउट क्लियर हो गया हो तो वीडियो को शेयर करिएगा। कुछ और क्वारीज हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं। अभी के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.